Valentine Day जिसे प्यार का दिन भी कहा जाता है. हर साल 14 फर्वरी को मनाया जाता है. यहाँ दिन दुनिया भर में प्रेमी जोरो द्वारा बड़े ही उत्सा और खुशी के साथ मनाया जाता है. वेलेंटाइन दे का इतिहास रोमन समय में वापस जाता है जब यहां माना जाता था कि मध्य फर्वरी में बसंत रितु की शुरुआत होती है और यहां प्रणय की शुरुआत का प्रतीक है आज के समय में वेलेंटाइन दे को विशेश तरीके से मनाने के लिए लोग अनेक प्रकार के उपाय खोजते हैं इस विडियो में हम वेलेंटाइन दे को मनाने के लिए कुछ अनोखे और रोमाचक विचार प्रस्तुत करेंगे जिनके माध्यम से आप अपने प्रियजन के साथ इस दिन को और भी खास बना सकते हैं। एक प्राकृतिक सौंदर्य के बीच समय बिताएं। प्रकृति की गोध में समय बिताना प्रेम को गहराई से महसूस करने का एक बहतरीन तरीका है। एक दूसरे के साथ बिताएं गए पलों को और भी खास बनाने के लिए आप एक सुंदर बगीचे में जा सकते हैं या फिर किसी पहाडी इलाके में चेकिंग कर सकते हैं। इससे आपके रिष्टे में ताजगी आएगी और प्रकृति के साथ आपका जुडाव भी बढ़ेगा। दो एक दूसरे के लिए व्यक्तिगत उपहार तैयार करें। उपहार देना अपने प्रेम को व्यक्त करने का एक पारंपरिक तरीका है। इस वैलेंटाइन दे पर आप अपने साथी के लिए कुछ व्यक्तिगत और मनोभावना से भरपूर उपहार तैयार कर सकते हैं। जैसे की हाथ से बनाया गया ग्रीटिंग कार्ड, एक प्यार भरी कविता, या फिर एक हाथ से बनाई गई पेंटिंग, ये उपहार न केवल खास होंगे बलकि आपके प्रेम की गहराई को भी दर्शाएंगे। तीम साथ में कुकिंग करें। एक दूसरे के साथ समय बिताने का एक मज़ेदार तरीका है कि आप साथ में कुछ खाना बनाएं, इस दिन को खास बनाने के लिए आप दोनों मिलकर कुछ नई रेसिपीस चाई कर सकते हैं। कुकिंग के दौरान आप एक दूसरे के साथ हनसीम जाग भी कर सकते हैं, जिससे आपके बीच की बॉन्डिंग और भी मजबूत होगी. चार साथ में फिल्म देखें अगर आप और आपका साथी फिल्मों के शौकीन हैं, तो वैलेंटाइन दे पर साथ में फिल्म देखना एक बहतरीन विकल्प हो सकता है, आप घर पर ही एक कोजी मुवी नाइट प्लान कर सकते हैं. अपने पसंदीदा स्नैक्स के साथ एक रोमांटिक फिल्म देखना आपके दिन को और भी खास बना देगा. पांच सर्प्राइज डेट प्लान करें अपने साथी को सर्प्राइज देने का मौका कभी न छोड़े. इस वेलेंटाइन दे पर आप एक रोमांटिक देट की योजना बना सकते हैं. यहाँ देट एक सुन्दर रेस्तरा में हो सकती है या फिर किसी समुद्र तट पर अपने साथी को बिना बताए इस देट की सारी तयारी करें और उन्हें सर्प्राइज दे. यदि आप दोनों को घूमना पसंद है तो वेलेंटाइन दे के अवसर पर एक छोटी यातरा की योजना बना सकते हैं. यह यातरा आपके लिए एक दूसरे के साथ खास पलों को बिताने का एक सुनहरा अवसर साबित होगी. यातरा के दौरान आप नई जगों का अन्वेशन कर सकते हैं. नए लोगों से मिल सकते हैं. और नई संस्कृतियों को जान सकते हैं. साथ एक दूसरे के लिए लिखें. आपके द्वारा लिखे गए शब्द आपके प्रेम की गहराई को व्यक्त कर सकते हैं. इस वेलेंटाइन दे पर आप अपने साथी के लिए एक पत्र या कविता लिख सकते हैं. अपने भावों को शब्दों में पिरोकर आप अपने साथ प्रेम की भाषा होती है आप एक रोमांटिक संगीत की शाम का आयोजन कर सकते हैं जहां आप दोनों अपने पसंदीदा गाने सुन सकते हैं या फिर एक दूसरे के लिए गा सकते हैं यहां आपके वैलेंटाइन दे को और भी यादगार बना देगा 9. खेल और मनोरंजन अगर आप दोनों को खेल में रुची है तो आप वैलेंटाइन दे पर कुछ खेल खेल सकते हैं इससे न केवल आपका मनोरंजन होगा बलकि आपके बीच की प्रतिसपरधा भी एक स्वस्थ रूप ले सकती है 10. साथ में कुछ नया सीखें वैलेंटाइन दे के दिन आप दोनों साथ में कुछ नया सीखने का निरनय ले सकते हैं या एक नई भाषा सीखना हो सकता है दांस क्लास जवाइन करना हो सकता है या कोई म्यूजिक इंस्ट्रुमेंट सीखना हो सकता है एक साथ कुछ नया सीखना आपके रिष्टे में नई उर्जा और उत्सा भर देगा वेलेंटाइन दे एक ऐसा अवसर है जब आप अपने प्रेम का इजहार कर सकते हैं और अपने साथी के साथ खास पलों को साजा कर सकते हैं उप्रोक्त सूची में दिये गए विचारों को अपना कर आप इस दिन को और भी यादगार और खास बना सकते हैं याद रखें वेलेंटाइन दे सिर्फ एक दिन नहीं है बलकि यहाँ आपके प्रेम को व्यक्त करने का एक अवसर है अगर आपको यह विडियो पसंद आया है तो आप इसको लाइक शेर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि जब भी कोई इस तरह का नया विडियो अपलोड किया जाए तो आपको तुरंत सूचना प्राप्त हो जाए धन्यवाद